Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम आपके लिए बहुत ही प्रीटी सा डिज़ाइन लेकर आए हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल फंदे लेने होंगे। फोर फंदा फोर फंदा फोर फंदा प्लस टू फंदा हमें एक्स्ट्रा रखना है एड स्टिच के लिए। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत सा और यूनिक सा डिज़ाइन है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे टोटल मैंने सेवनटीन फंदा रखा हुआ है। ये डिज़ाइन का हमारा फर्स्ट रो है राइट साइड। पहले आपको इस तरह से बॉर्डर बना लेना है, उसके बाद से डिज़ाइन को अप्लाई करें। देखिए इस तरह से हम आप हम आपको दो सिलाई बुन के दिखा दे रहे हैं। देखिए इस तरह से पहला फंदा में स्किप करना है, एक फंदा सीधा, धागा आगे धागा पीछे, सॉरी एक फंदा में स्लिप करना है, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, इस तरह से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। इस तरह से हमें पूरी सिलाई बॉर्डर बना लेनी है। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, इस तरह से करके हमें पूरी सिलाई बुन लेनी है। इस तरह से देखिए पहले हमें बॉर्डर बना लेना है, उसके बाद से इस डिज़ाइन को हम अप्लाई करेंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, सेम इसी तरह से हमें बुनना है। अब देखिए डिजाइन डिजाइन का बैक साइड है सेकेंड रो। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करके एक फंदा सीधा, धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। सेम इसी तरह से हमें पूरी सिलाई बुन लेनी है। इस तरह से बॉर्डर बनाने के बाद हम यहाँ से डिज़ाइन अप्लाई करेंगे और डिज़ाइन डालेंगे। तो देखिए पहला फंदा हमें स्लिप कर लेना है। अब देखिए डिज़ाइन का फर्स्ट रो है राइट साइड। पहला फंदा स्लिप करके तीन फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन। इस तरह देखिए एक फंदा स्लिप करना है, एक दो तीन, तीन फंदा उल्टा बुनना है। धागे को पीछे करेंगे। अब सीधे पैसे ऊपर वाले जो ये दो फंदा हमारा दिख रहा है ऊपर का, ये फंदा जो दिख रहा है इस तरह से हमें सीधा फंदा नहीं बनाना है। इसके नीचे वाले होल से, ये वाला होल दिख रहा है नीचे वाला होल, उसके नीचे से हमें एक फंदा इस तरह से सीधा बनाना है बनाना है और ये फंदा उतार लेना है। धागे को फिर से आगे करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन। देखिए इस तरह से धागे को पीछे करेंगे। अब ये सीधा वाला जो फंदा दिख रहा है, इस ऐसे हम सीधा फंदा नहीं बनाएंगे, इसके नीचे वाले होल से इस तरह से हमें बैक साइड से एक फंदा सीधा बनाना है। धागे को आगे करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो एक, तीन। तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद अब ये जो सीधा वाला फंदा दिख रहा है, देखिए इस तरह से नीचे वाले होल में से हमें एक फंदा इस तरह से सीधा बनाना है। धागे को आगे करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, एक, तीन। धागा पीछे करेंगे, लास्ट का फंदा हम इस तरह से सीधा बना लेंगे। देखिए डिजाइन का सेकेंड रो है बैक साइड, पहला फंदा में स्लिप कर लेना है। धागे को पीछे करके तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। एक फंदा स्लिप करना है, एक, दो, तीन। तीन फंदा उल्टा बुनना है। धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। धागे को आगे कर लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। धागे को आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। फिर से धागे को आगे करके लास्ट का फंदा हम इस तरह से उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ देखिए आपको एक सिलाई और बुन के दिखा दे रहे हैं हम। देखिए डिजाइन का थर्ड रो है राइट साइड, पहला फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, एक, तीन। तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद धागे को फिर से पीछे करेंगे। अब देखिए ऊपर वाले होल में से नहीं, इस तरह से नीचे वाले होल में से एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को आगे करना है, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। धागा पीछे कर लेंगे। अब नीचे वाले होल में से इस तरह से सीधे वाले फंदे में से देखिए इस तरह से सीधा फंदा एक बुनेंगे। धागे को आगे करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, एक, तीन। धागा पीछे कर लेंगे। अब सीधे वाले फंदे में से देखिए नीचे वाले होल में से एक फंदा हम इस तरह से सीधा बुनेंगे। धागे को आगे करके तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे, लास्ट का फंदा हम सीधा बनाएंगे। देखिए कितना प्यारा और आसान सा डिजाइन है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हम और इसी तरह की न्यू न्यू वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।